swasthbharat के आज के अंक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार।
नमस्कार।
हमारे शरीर में बहुत सारे अंग हैं, लेकिन ये भी है कि पूरे तरह से हमारा जो शरीर है उसके अंदर तंत्रिकाओं का जाल है और उसी के चलते पूरे जो हमारे शरीर में जो रक्त या खून दौड़ता है उसी की वजह से दौड़ता है। और कई बार कई कारणों से, कभी-कभी आनुवंशिकी के कारण, कभी-कभी कुछ लापरवाहियों के कारण, कभी कुछ दुर्घटनाओं के कारण और कभी-कभी लापरवाहियों के कारण बहुत सारी समस्याएँ ऐसी होती हैं जिन्हें हम न्यूरो संबंधी परेशानियाँ बोलते हैं। तो आज हम कोशिश करेंगे कि जो न्यूरो संबंधी ये जो परेशानियाँ हैं कौन-कौन सी होती हैं इसके बारे में आपको बताएँगे और विशेषकर हम आज बातचीत करेंगे मिर्गी के बारे में। साथ ही साथ इस बढ़ते तापमान में जब मौसम में बहुत सारा बदलाव आया है, गर्मी बढ़ती जा रही है, ऐसे में हम अपना ख्याल कैसे रखें, हम इसकी भी चर्चा करेंगे। आपको बता दें अपने स्टूडियो में आज हमने विशेषज्ञ के रूप में आमंत्रित किया है डॉक्टर विकास कुमार को, जो कि न्यूरोसर्जन हैं, रिम्स में कार्यरत हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। नमस्कार।
हाँ जी, नमस्कार।
डॉक्टर साहब, आज हम बात करेंगे कि न्यूरो से संबंधित कौन-कौन सी परेशानियाँ हैं। कई बार समझ में नहीं आता है कि ये न्यूरो से संबंधित परेशानियाँ जो हम कहते हैं या न्यूरो से संबंधित स्वास्थ्य से संबंधित जो समस्याएँ हैं वो क्या है। तो इसमें कौन-कौन सी समस्याएँ आम तौर पर देखी जाती हैं?
देखिए, अगर <clears throat> पूरे डिटेल में अगर जाएँ आप तो कहीं ना कहीं मेजर जो बीमारियाँ हैं वो हमारे न्यूरो से कनेक्टेड होती हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और लेकिन आम तौर पर देखने वाली जो बीमारियाँ हैं जैसे मिर्गी की बीमारी हो गई, एपिलेप्सी की बीमारी हो गई, हेडेक की बीमारी हुई और <clears throat> ब्रेन ट्यूमर्स, इस आ, जो ट्यूमर्स हो गए या अदर पैथोलॉजीज जो इन्फेक्शंस हो गए, और इस तरह की बीमारियाँ आमतौर पर देखी जाती हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और साथ ही साथ चूँकि एक बीमारियों का पूरा ए, एक लिस्ट है तो सारा बोल पाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन आम तौर पर जो बीमारियाँ हैं यही मुख्य रूप से बीमारियाँ हैं।
हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, मुख्य रूप से ये, ये सब सारी जो शारीरिक समस्याएँ हैं वो न्यूरो के अंतर्गत आती हैं।
जी। जी जी।
तो विशेषकर आज हमने अपने दर्शकों से कहा है कि आज हम मिर्गी के बारे में जानकारी देंगे।
जी।
तो सबसे पहले सर बताएँ कि ये मिर्गी क्या है, किसे कहते हैं?
देखिए, मिर्गी को आम भाषा में हम लोग दौरा आना, जो बेसिकली हम लोग बोलते हैं कि दौरा आना है, बेसिकली इसे समझना है कि हमारे ब्रेन में या तो स्वतः या किसी और कारण से वहाँ डिस्चार्ज होने लगता है और वहाँ एक इम्पल्स शुरू होता है।
हम्म, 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 हम्म। जी।
जैसे इसे आप आम भाषा में समझ सकते हैं कि अगर मैं अपने हाथ को हिला रहा हूँ या मैं अपने सर को हिला रहा हूँ तो कहीं ना कहीं इसका ऑर्डर हमारे ब्रेन से जाता है।
अच्छा।
तो एक ब्रेन से ऑर्डर निकलता है और हमारे हाथ और पैर उसको फॉलो करता है। ये नॉर्मल हम लोग यूज करते हैं।
हम्म, जी, जी।
अब मिर्गी के दौरे में क्या होता है, या तो किसी पैथोलॉजी की वजह से, या जैसे माथे में कोई कीड़ा आ गया हो, माथे में कोई ट्यूमर आ गया हो, या स्वतः किसी रीज़न से ब्रेन का वो एक पार्ट एक्टिव होता है और एक्टिव होने से उसका असर हमारे हाथ पैर में पड़ता है।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा।
इसीलिए आप देखते होंगे कि आम तौर पे दौरे में क्या होता है कि किसी व्यक्ति का गर्दन टेढ़ा हो जाता है या हाथ कांपने लगता है, मुंह से झाग आने लगता है, वो अपने जीभ को काट देते हैं और गर्दन ऐसे टेढ़ा हो जाता है, आँख बड़े-बड़े हो जाते हैं, मिर्गी का दौरा आता है।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, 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 हम्म।
It means कि आपके ब्रेन में एक एबनॉर्मल डिस्चार्ज हो रहा है, जो जनरली हम लोग ईईजी में देखते हैं, और उस डिस्चार्ज की वजह से आपकी बॉडी में पोस्चरिंग आती है, आपके हाथ और पैर में ऐंठन आ जाती है।
हम्म, हम्म। ओह। हम्म।
बहुत बार देखा होगा कि ऐसे जो बच्चे हैं खासकर ऐसे टेढ़ा कर देते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो इसे समझना है कि जो नॉर्मल इम्पल्स हमारा आता है जिसकी वजह से हम सारे काम करते हैं, लेकिन इस वाले में एक एबनॉर्मल इम्पल्स ब्रेन में निकलती है जो हमारे बॉडी में तरह तरह के पोस्चर्स दे देती है।
हम्म। एबनॉर्मल है। जी, जी, जी।
और आमतौर पर जो इसे लोग पहचानते हैं दौरा आना जो बोलते हैं, जिसमें खासकर लोगों का ध्यान जाता है कि मुंह से झाग आना, पेशेंट बेहोश अचानक से गिर जाता है, बेहोश हो जाता है, मुंह से दौरा आता है, बॉडी में अचानक से एक मूवमेंट आ जाती है।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। जी, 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 बिल्कुल।
तो दौरे में खासकर यही होता है।
बिल्कुल। तो ये ये तो अ, मिर्गी इसी को हम कहते हैं, इस तरह के अगर लक्षण दिखे तो इसको हम अ, मिर्गी कहते हैं।
जी जी, मिर्गी कहते हैं।
तो क्या इसके कारण होते हैं सर?
आ, कारण अगर आप जाएं तो एक जैसा मैंने बताया कि अगर ब्रेन, आपके ब्रेन में या तो जैसे हम लोग आमतौर पर बोलते हैं कि न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस हो जाए या कीड़ा आ जाए, आमतौर की भाषा में उसे बोलते हैं कीड़ा आ जाए, या कुछ एबनॉर्मल ग्रोथ हो रही हो, ट्यूमर हो रहा हो, ब्रेन में कैंसर हो रहा हो, ब्रेन की टीबी हो गई हो, या पेशेंट को रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में चोट लगी हो, माथे में ब्लड क्लॉटिंग आ गई हो, हाइपरटेंशन की वजह से माथे में ब्लीडिंग हो गई हो, ये तमाम जो
हम्म, हम्म, जी, जी। हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा। हाँ, हाँ। रीजंस हैं, जी।
कारण है, इस कारण से हमें दौरा आ सकता है।
अच्छा, मतलब इसमें कई कारण हैं जिसकी वजह से अ, मिर्गी जो है वो शरीर में किसी को भी हो सकता है।
हाँ जी, हाँ, मिर्गी हो सकती है और दौरा हो सकता है।
तो क्या ये सर ये अ, ब- पारिवारिक अनुवांशिक है, परिवार द, अ, हर वंश दर वंश?
हाँ, कुछ मिर्गी के जो हैं कि जिनका कारण पता नहीं रहता है कि ब्रेन में, जैसे हम लोग उसे organic and non organic medical term में डिफाइन करते हैं कि कुछ का कारण हम लोगों को पता है कि क्यों हो रहा है, कुछ का कारण पता नहीं है, बस इतना पता चलता है कि ब्रेन से एक नॉर्मल डिस्चार्ज हो रही है जिसकी वजह से दौरा आ रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी। हम्म, हम्म।
तो कुछ केस में देखा गया है कि अनुवांशिक जो कुछ परसेंटेज हो सकते हैं।
जी, जी, जी। तो मतलब बहुत बहुत चांस होते हैं कि आनुवांशिक भी अ, लोगों में वंश दर वंश ये मिर्गी जो है वो मिलती है।
जी हाँ हाँ, कुछ हाँ आ सकता है कुछ लोगों में।
तो इसमें इसको हम लोग रोक सकते हैं क्या? आज का तो बहुत ही साइंटिफिक बहुत ज़्यादा हम लोग आगे बढ़े हैं।
देखिए हाँ जी, चूँकि अभी हमारे पास दवाइयाँ बहुत अच्छी हैं, हम लोग मेडिकल फील्ड में बहुत सारा प्रोग्रेस कर लिए हैं, तो इसमें आपको सबसे पहले अगर आप देखें तो जनरली दो टाइप का, मैं पूरे ब्रॉड सेंस में बता रहा हूँ, जनरली एपिलेप्सी दो तरीके का होता है, एक हम लोग फोकल सीजर बोलते हैं, जिसमें किसी व्यक्ति का सिर्फ एक हाथ या एक पैर जो है वो फड़कता है, ठीक है, लगातार।
हाँ। हाँ, हाँ, अच्छा। हम्म, हम्म।
एक हम लोग जनरलाइज सीजर बोल देते हैं, जनरल सीजर बोलते हैं, जिसमें पेशेंट पूरा बेहोश हो जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म।
हालाँकि इसके बहुत सारे टाइप हैं, एब्सेंस सीजर, ऐसे करके बहुत सारे टाइप्स हैं, लेकिन दो मेन कैटेगरी यही होती है कि एक फोकल हो, होनी चाहिए, जो इसमें कोई पार्टिकुलर पार्ट बॉडी का जो हमारा होता है उसमें प्रॉब्लम आती है, एक में भी जनरलाइज पूरे बॉडी में आती है।
जी, जी, जी। मेन है जो, हाँ। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ।
तो ये मुख्यतः दो तरीके के होते हैं और सबका इलाज अलग-अलग है। चूँकि अब हमारे पास बहुत सारी जांच हैं, हमारे पास इक्विपमेंट बहुत अच्छे-अच्छे हैं, तो अगर हम सही समय पर इनका जांच करा लें और जांच कराकर दवाइयाँ हम मरीज को देते रहें और इसको बिल्कुल खाते रहें तो बहुत हद तक ये ठीक हो सकता है।
हम्म। बिल्कुल। तो इसकी इसकी जो म, अ, जांच है, जो इलाज है, जो दवाएं हैं, सर हम इसकी भी चर्चा करेंगे।
जी। जी।
अ, लेकिन उससे पहले हम ये जानना चाहते हैं कि जैसे आपने कहा कि कभी भी ये जो दौरा है वो अ, कभी भी अचानक से आ जाता है या फिर पहले से पता होता है कि इस समय हम हम अ, मतलब ये दौरा आता है, कुछ टाइम पर आता है?
हम्म, हम्म। अचानक से आ जाता है। हम्म, हम्म। कुछ लोगों को दौरा आने से पहले एहसास होता है, जिसे हम लोग ऑरा पीरियड बोलते हैं, उन लोगों को एहसास होने लगता है, जैसे अचानक से घबराहट होने लगेगी, पसीना आने लगेगा और थोड़ा अटपटा फील होने लगता है, तो उन्हें लगता है अगर जिनको एक दो बार आ चुका है तो वो समझ जाते हैं बिल्कुल कि दौरा आने वाला है।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। कि आने वाला है।
कुछ लोगों में अचानक से चला आता है, उसमें लोगों को समझने का नहीं होता है।
हम्म।
तो ऐसे लोगों में खासकर ध्यान देना होता है कि एक हम लोग एक प्रॉपर एडवाइस उन्हें देते हैं कि आपको जैसे उस समय अगर आप एपिलेप्सी या इसके शिकार हैं तो आपको कार नहीं चलाना है, ड्राइविंग नहीं करनी है, कि आप एरोप्लेन्स वगैरह नहीं चलाना है, क्योंकि ऐसे स्थिति में आपको जान का खतरा बना रहेगा।
हम्म।
आपको ऊंची पहाड़ वाले जगहों पे या हाई एल्टीट्यूड वाले जगहों पे जाना नहीं है, बिल्डिंग पे अकेले छत पे खड़ा नहीं रहना होता है। ऐसे हम लोग एडवाइस करते हैं, पानी के नज़दीक नहीं जाना होता है, क्योंकि उस समय अगर दौरा आएगा, ठीक है, तो पेशेंट की जान पे बनाती है और हाँ, दुर्घटना जो हो सकती है।
हम्म, हम्म। हम्म, बिल्कुल। मतलब किसी भी तरह की दुर्घटना जो है वो अ, घट सकती है मिर्गी की वजह से।
जी। तो कुछ लोगों को आमतौर पे पता चलता है, कुछ लोगों को सडन हो जो है आ जाता है।
हम्म। हम्म, हम्म। जी, तो ऐसे में सबसे बड़ी जो अ, बात मेरे ज़हन में उभर रही है सर कि अचानक अगर किसी को अ, दौरा आता है, अ, सपोज़ वो रास्ते में है या फैमिली घर पे ही है सपोज़, या रास्ते में क- कहीं भी हो सकता है ये जैसा आपने कहा, तो उस वक्त अ, क्या प्राथमिक उपचार होना चाहिए, लोगों का क्या कर्तव्य है वहाँ पर और खुद क्या तैयारियाँ होनी चाहिए?
जी। जी। जी हाँ। खुद तैयार। देखिए, एक सबसे बड़ी बात तो मैं बताऊँ कि पूरे इस डिस्कशन में सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट यही है।
हम्म।
अगर आप एपिलेप्सी की बात करें तो जो बीमारी है उसमें लोग जो परिवार वाले कुछ नहीं कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
बीमारी है, उनकी दवा भी डॉक्टर्स देंगे, जांच भी डॉक्टर्स कराएंगे, तो उनके हाथ में क्या है?
हाँ।
उनके हाथ में यही है कि अगर मिर्गी का दौरा आता है तो हमें क्या-क्या करना चाहिए।
हम्म। जी, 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 बिल्कुल।
तो अभी जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ, हाँ जी जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जी। हम्म, हम्म।
अब यही इस माध्यम से मैं बताना चाहूँगा कि जो कि हमारे दर्शकों के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होगा। तो सबसे पहले मैं बताऊँ कि आपको एक डायरी मेंटेन करनी चाहिए या जो मरीज़ हैं उनसे बात करके आपको करना चाहिए कि उन्हें पता चलता है या नहीं पता चलता है।
हम्म।
अगर उन्हें पता चलता है तो वो उस समय शांत या एक जगह पे बैठ जाएँ।
हुँ, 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 हुँ।
अगर उन्हें पता नहीं चलता है तो उन्हें जैसे मैंने बताया कि पानी वाले जगहों पे, ऊंचाई वाले जगहों पे नहीं जाने देना चाहिए, ड्राइविंग नहीं करने देना चाहिए।
हुँ। हुँ। हाँ, हाँ।
ऐसे हम लोग प्रिकॉशन कर सकते हैं। या बहुत लोगों को साथ ही एक और सबसे बड़ी जो चांस होती है हमारे दौरे आने की कि लोग दवाइयाँ स्किप कर देते हैं।
हुँ। हाँ।
अगर आप मेडिसिन स्किप करते हो तो आने के चांसेज जो हैं मिर्गी के बढ़ जाते हैं। इसी वजह से आपको दवाइयाँ स्किप नहीं करनी होती हैं, उन्हें रेगुलर लेना होता।
नहीं करना है।
किन्हीं को होता है कि हाई टेम्परेचर से मिर्गी के दौरा आ सकता है या किसी पार्टिकुलर स्ट्रेस में आने पे आता है।
हाँ। मतलब ये रीज़न भी समझना बहुत ज़रूरी है।
हाँ, रीज़न भी समझना है। तो आपको अपने पार्टिकुलर मरीज़ को समझना होगा कि हाँ इन्हें किन किन टाइम पे इन्हें आता है और किस किस परिस्थिति में आता है, उसे हमें अवॉइड करना होगा।
हाँ, हाँ। हुँ, बिल्कुल।
ये हो गई कि क्या मैं करूँ कि ना आए। तो इसके लिए मैंने बताया कि आप दवाइयाँ लें, उसके परिस्थिति को पहचानें कि किन परिस्थितियों में आता है, उसे न करने दें।
ना आए। हुँ। बिल्कुल। जी।
साथ ही साथ एक प्रिकॉशन जैसे मैंने बताया, पानी के नज़दीक ड्राइविंग है, एरोप्लेन हो गए और हाई वाले ऊंचाई वाले जगहों पे प्रीफर ना करें उनका जाना और कहीं अकेले ट्रैवल ना करें।
हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ।
इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को दौरा आ जाता है, उन समय सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आमतौर पे एक आप देखे होंगे कि जो गांव घर में देखा जाता है कि लोग चप्पल सुंघाने लगते हैं या चम्मच मुंह में डाल देते हैं, ठीक है।
हाँ। जी, जी, जी। जी, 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 जी। ये भ्रांतियाँ हैं।
हाँ, ये भ्रांतियाँ हैं आमतौर पे लोग ऐसा करते हैं, ठीक है।
हुँ।
तो मैं बताना चाहूँगा कि ये बिल्कुल ना करें, ठीक है, कि इनसे कहीं ना कहीं और बीमारी बढ़ेगी। बहुत बार हमारे यहाँ पे आता है कि वो कुछ लोहे का टुकड़ा उनके गर्दन में डाल देते हैं और दांत खोलने की कोशिश करते हैं, वो चम्मच टूट जाता है, वो अंदर चला जाता है और वो सीधे जो है सांस के नली में चली जाती है और अलग उसकी मृत्यु का कारण बन सकती है।
हुँ। हाँ। हुँ, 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 हुँ। जी।
तो ऐसी भ्रांतियाँ बिल्कुल ना करें, क्योंकि अगर सिर्फ चप्पल और जूता सुंघाने से या चम्मच लगाने से मिर्गी का दौरा ठीक होता तो फिर सारे लोग यही कर रहे होते हैं।
हुँ। जी, जी, बिल्कुल।
तो सबसे पहला है कि ये जो भ्रांतियां हैं इसमें बिल्कुल ना पड़े, ऐसा बिल्कुल कुछ ना करें। हाँ, जैसे ही पेशेंट को दौरा आता है आप उसे कहीं सुरक्षित जगह पे लिटा दें, नंबर एक।
हाँ।
नंबर टू कि जब उन्हें लिटाएं तो उनके सर के नीचे कोशिश करें कि तकिया या हाथ रख दे तब तक के लिए, क्योंकि दौरे में जब आता है तो व्यक्ति बार बार अपने सर को पटकता है।
हुँ, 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 हुँ। अच्छा, जी।
तो अगर उनका सर किसी पत्थर के नीचे या किसी फर्श के पास में रहेगा तो हेड इंजरी होने के चांसेस बहुत आते हैं।
हाँ, हाँ। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल।
ऐसे हमारे पास बहुत सारे केसेज आते हैं।
जी।
तो आप उनके अगर कुछ ना मिल रहा हो तो कम से कम अपने हाथ जो है उसके सर के नीचे लगा लें और उसके माथे को बचाएं, ये पहला।
हाँ, हाँ, हाँ। हुँ।
दूसरा है, आप कर सकते हैं पेशेंट को करवट कर दें, लेफ्ट की तरफ करवट करें।
अच्छा। लेफ्ट की तरफ, हुँ।
लेफ्ट की तरफ करने से फ़ायदा क्या होगा कि जब हम सीधे चित सोए रहते हैं, सीधे सोए रहते हैं, तो मुँह से जो भी खाना या झाग बाहर निकलेगा वो फिर दोबारा हमारे सांस में जाने का, सांस की नली में जाने का, हमारे फेफड़ों में जाने का डर बना रहता है, जिससे पेशेंट आम हम लोग मेडिकल टर्म में एस्पिरेशन बोलते हैं, और वो सांस की नली में जाएगा तो पेशेंट की जान जा सकती है।
हुँ, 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 हुँ। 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 जी।
तो आप उसे करवट लिटाएं।
हुँ।
करवट लिटाने से क्या फ़ायदा होगा कि जो भी झाग आ रहा है या जो भी फूड पार्टिकल्स जो हम खाए हैं, अगर वो ऐसा कुछ बाहर आ रहा है तो वो सीधा ज़मीन पे गिरेगा, उससे पेशेंट जो है सुरक्षित रहेंगे।
हुँ, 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 हुँ। जी, जी। हुँ, हुँ।
पेशेंट अगर कोई टाइट कपड़ा अगर पहन लिया है, ठीक है, तो आप उसे तत्कालीन जो है रिलीफ देने का कोशिश करें।
हुँ, हुँ।
और ख़ास सबसे सबसे मैंने <clears throat> सबसे इम्पोर्टेंट तथ्य यही है कि आप सबसे पहले उन्हें सुरक्षित में रखें, सुरक्षित जगहों पे, क्योंकि ऐसी जगह पे अगर उन्हें दौरा आ रहा है तो वो बिल्कुल अनकॉन्शियस होते हैं, वो आगे क्या घटेगा उन्हें कुछ आइडिया नहीं होता है।
हाँ, हाँ, हाँ।
तीसरा एक और आम भाषा में कि लोग पानी पिलाने लगते हैं, जो अक्सर देखा गया, उस समय बिल्कुल पेशेंट को ना खिलाएं, क्योंकि चूँकि वह अनकॉन्शियस है, पेशेंट के जिस तरीके से वो बेहोश हो गया है, उसकी पूरे बॉडी में कुछ चेतनाएँ नहीं है, तो उस साथ में उसके निगलने की क्षमता भी चली जाती है।
हुँ। हाँ, हाँ। जी। जी, जी।
तो अगर आप कुछ खिलाएंगे या पिलाएंगे, ठीक है, तो उस खिलाने की वजह से क्या होगा कि पेशेंट को और जो है जान जाने की संभावना बढ़ी रहेगी।
हुँ, हुँ, हुँ।
और अब हमारे पास तो बिल्कुल है कि दौरों के समय के लिए नज़ल स्प्रे है हमारे पास, जो दवाइयाँ हैं बिल्कुल नज़ल स्प्रे में आती हैं।
अच्छा, अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ।
आप उनके साथ में रहने वाले व्यक्ति को एजुकेट करें, जैसे अगर कोई बच्चा है स्कूल जाता है तो उसके दोस्तों को समझाएं कि इस बच्चे के पास एक स्प्रे रहता है, जैसे ही इसे दौरा आएगा तो इसके माथे के नीचे तकिया लगा दे, ये नज़ल स्प्रे निकाल के दो बूंद हाँ इस नाक में डालना, इस नाक में डाल देना है, जिनसे वो ठीक हो, और फिर जल्द से जल्द आप डॉक्टर से संपर्क करें।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। स्प्रे कर देना है। हुँ, हुँ, हुँ।
तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो हमें ध्यान रखना चाहिए दौरे के वक्त में कि ऐसा ना करना, ऐसा बिल्कुल ना हो।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल। तो नेज़ल इस स्प्रे जो है तो वो डॉक्टर अ, सलाह देते होंगे और जो भी इस तरह का जो पेशेंट है मिर्गी का उसको ये हमेशा अ, रखना चाहिए साथ में?
जी हाँ, जनरली जिन्हें रहता है जी, हम्म, उसको सलाह देते हैं, हाँ जी, रखना चाहिए।
जी। तो ये इस इस तरह की जो सावधानी है वो अ, लोगों को भी थोड़ा समझना होगा ताकि अगर मिर्गी का कोई पेशेंट है रास्ते में अगर उसको बेहोशी आ गई, वो चक्कर खा के गिर जाता है, तो कैसे उसको सुरक्षित रखें?
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, और सबसे जी सबसे इम्पोर्टेंट है कि वो ऐसे व्यक्ति जिन्हें दौरा आने का चांसेस बना रहता है, वैसे बच्चों को अकेले कभी ना छोड़ें, क्योंकि बहुत बार होता है कि अगर वो मरीज मेरे सामने दौरा आ रहा है तो हम उन्हें पकड़ कर तुरंत ले जाते हैं, लेकिन अगर वो बच्चा एकांत में है कहीं, खासकर बच्चों में मेजर प्रॉब्लम है, वो अकेले हैं तो वो दौरा लगातार कंटिन्यूअस आया जा रहा है और वहीं पे बच्चा पड़ा हुआ है, कई बार पता भी नहीं चलता।
जी। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल और कई बार पता भी नहीं चलेगा किसी को।
और यही दौरा का ड्यूरेशन अगर हाफ एन आवर के आसपास रहे, दौरे में हमारे ब्रेन में ऑक्सीजन की डिमांड जो है थोड़ी कम हो जाती है, तरह तरह की बॉडी में केमिकल्स डिस्चार्ज होते हैं, तो दौरा का ड्यूरेशन जितना ज़्यादा रहेगा उस वजह से व्यक्ति को परेशानी उतनी ज़्यादा।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, हाँ।
बहुत बार देखा गया है कि लगातार दौरा आने की वजह से हाथ पैर में कमजोरी, एक हाथ पैर काम करना बिल्कुल बंद कर देता है, बिल्कुल पैरालिसिस हो जाती है।
अच्छा। हुँ, हुँ।
तो ऐसे स्थिति में हमें ध्यान रखना है कि उन्हें अकेला बिल्कुल ना छोड़ें।
बिल्कुल, ये सावधानियाँ बहुत ज़रूरी हैं अगर कोई मिर्गी का पेशेंट है, चाहे वो अ अ, बच्चा हो या बड़ा हो, ह हर किसी को ध्यान देना बहुत ज़रूरी है।
जी। जी।
तो कहने का मतलब है कि ये उम्र के लिए इसमें कोई बंधन नहीं है, किसी भी उम्र में ये जो परेशानी है वो दिखाई देती है।
जी। वो आ सकती है, हाँ।
जी, बचपन से भी गर्भ गर्भावस्था में भी अ, ये मतलब जैसे आनुवंशिक है, तो पता लग पाता है क्या इस तरह की समस्या है?
हम्म, हम्म। नहीं, उस समय पता लगाना बड़ा मुश्किल होता है, ठीक है।
हुँ, हुँ, हुँ।
और बहुत बार तो ऐसा होता है कि कुछ दवाइयों का असर हो जाता है, उनके साइड इफ़ेक्ट्स के कारण भी हो सकता है।
अच्छा।
तो गर्भावस्था में पता लगाना बड़ा मुश्किल है, लेकिन हाँ निश्चित रूप से कि कुछ प्रतिशत अनुवांशिक रहते हैं तो उनका जो है उनके बच्चों में भी ऐसा देखा जाता है।
हुँ। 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 जी, जी, जी। बिल्कुल। तो ये ये लक्षण और जो सावधानियाँ जो हम हमने उस पर चर्चा की है, अब हम इलाज की ओर अ, जाना चाहेंगे सर।
हम्म।
अगर इस तरह की अ, समस्या है किसी को, तो फिर अ, फ़ौरन अ, डॉक्टर के पास जाना चाहिए इन लक्षणों को लेकर।
हम्म, हम्म। जी हाँ।
तो फिर कैसे इसका इलाज होता है, कैसे जाँच होती है इसकी?
देखिए, आमतौर पे कोई भी पेशेंट अगर एपिलेप्सी का या दौरे का पेशेंट हमारे पास आता है तो मूलतः हम लोग एक एमआरआई कराते हैं, जिसे ब्रेन के अंदर में कोई अगर पैथोलॉजी होगी, ब्रेन के अंदर में कुछ खराबी होगी तो हमें पता चल पाए।
हुँ, हुँ। हाँ।
साथ में हमें ईईजी एक जांच होती है, वो ईईजी जांच कराते हैं, जिससे हम लोग को पता चलता है कि ब्रेन के अंदर में कोई एबनॉर्मल वेव जो है वो बन रही है कि नहीं बन रही है।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा।
और अगर एमआरआई में रिपोर्ट जब आती है उसमें अगर कोई सपोज कि अगर कीड़े दिमाग में कीड़े कीड़ा आया है या ट्यूमर आया है या कैंसर आया है तो फिर उसका इलाज करते हैं, तो उस जो जो कारण है हम लोग उसका इलाज करते हैं।
हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ।
और अगर फिर कुछ नहीं आता है या ईईजी एबनॉर्मल आता है तो उसके अकॉर्डिंग फिर हम diagnosis बनाते हैं कि यह किस प्रकार का मिर्गी है, क्योंकि इसके बहुत सारे प्रकार हैं और उस प्रकार में जो हमारी रोकने की जो दवाई चलती है, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स जो होती है वो चलती है, फिर हम लोग उसे बोलते हैं कंटिन्यू करने को।
हुँ। जी, जी। मतलब दवाएँ हैं जो वो इसमें कारगर अ, सिद्ध होती हैं।
कारगर होती है। वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के लिए अलग अलग हैं कि अगर किसी को जनरलाइज आ रहा है तो आपको क्या देना है, फोकल आ रहा है तो क्या देना है, उम्र के हिसाब से किसे हमें क्या देना है, और अगर किसी को पहला दौरा है तो हमें कौन सी दवाई देनी है, अगर जिनको है कि चौथा या पाँचवा दौरा आ गया है या पहले मल्टीपल एपिसोड है या पाँच सात साल से दौरा आ रहा है, उनके लिए फिर हम लोग अलग दवाइयाँ यूज करते हैं।
हाँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। तो क्या देना है? हाँ, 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 हाँ। हुँ, हुँ।
तो ये टोटली डिपेंड्स करता है डॉक्टर और उनके इन्वेस्टिगेशंस पे।
जी, जी। तो अ, दवाओं से सर ये एक समय आता है कि जब ये मरीज़ जो है वो पूरी तरह से ठीक हो जाता है, मिर्गी से मिर्गी का इलाज हो जाता है, उसके बाद ये दौरे नहीं पड़ते हैं, ऐसा होता है क्या?
हाँ, बहुत केसेज में। हम्म, जी। हाँ, बहुत बहुत सारे केसेस में जो आप देखते हैं, अगर डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की हुई जो दवाइयाँ हैं वो पेशेंट अगर सही टाइम पे लेते रहें तो ज़्यादातर जो केसेज हैं उसमें दौरा बिल्कुल ठीक हो जाता है।
हुँ, हुँ।
लेकिन कुछ कुछ लोगों में
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
कुछ लोगों में जो है ये ठीक नहीं हो पाता है, क्योंकि कहीं ना कहीं पे जो पेशेंट्स हैं, ठीक है, वो या तो दवाइयाँ छोड़ देते हैं या फिर जैसे ही उन्हें एक साल या छः महीने का पीरियड मिलता है कि अब हमें दौरा नहीं आया तो उन्हें खुद लगने लगता है कि अब तो मैं ठीक हो गया हूँ, तो दवाइयाँ लेने की ज़रूरत नहीं है।
जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। जी, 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 जी।
लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि आपको डॉक्टर के फॉलोअप में रह के जब वो दवाइयाँ बंद करें तभी आप बंद करें।
हाँ। हाँ। जी।
हमारे पास बहुत सारा ऐसा है कि पहली डोज हम लोगों ने दिया, वो बिल्कुल छः महीने ठीक हो गया, उन्होंने अपने छोड़ दिया, अब दोबारा उन्हें दौरा आया, ठीक है, तब फिर हमें डोज बढ़ानी पड़ती है और दवाइयों की ड्यूरेशन बढ़ानी पड़ती है।
हुँ। हुँ।
तो उन्हें अगर प्रॉपर फॉलो करें डॉक्टर के इंस्ट्रक्शन को तो बहुत हद तक हम इस बीमारी को कंट्रोल कर सकते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। मतलब ये तो ये तो निश्चित है कि अगर अ, दवाएँ प्रॉपर तरीके से डॉक्टर के बताए हुए तरीके से लेते रहें, डोज़ जो है वो मेंटेन करें, समय अ, बिल्कुल सही रखें दवाओं का, तो ये बिल्कुल एक समय आता है जब लोग मिर्गी से बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, मिर्गी से ब- अ, उनका पीछा छूट जाता है।
जी। जी। जी।
लेकिन सर आप तो सर्जन हैं, तो हम थोड़ी सी सर्जरी की भी बात करेंगे कि क्या इसमें अ, सर्जरी भी होती है?
जी। हाँ, अभी एक हाँ, अभी हाँ, अभी एक जी बिल्कुल, अभी एक एपिलेप्टिक सर्जरी एक अलग ब्रांच ही बनते चली जा रही है जिसमें लोग स्पेशली फोकस करते हैं कि ब्रेन का वह एरिया, जैसे मैंने बताया था कि सपोज मैं हाथ हिला रहा हूँ तो ब्रेन का कोई पार्ट जो है वो काम करता है, डायरेक्ट करता है, तभी हम हाथ हिला पाते हैं।
कभी-कभी दवाएँ काम नहीं आती हैं, तो क्या सर्जरी की भी? जी। हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। वो डायरेक्ट कर रहा है। जी, जी, जी। हुँ।
तो अगर मान लीजिए कि उसी पार्ट में अगर एबनॉर्मल डिस्चार्ज हो रहे हों और मिर्गी आने के कारण मेरा हाथ बार बार मूव कर रहा हो, तो वैसी स्थिति में हम लोग ब्रेन के कुछ पार्ट को, ठीक है, थोड़ा हटाने का कोशिश करते हैं या उस पार्टिकुलर जहाँ से वो बन रहा है उसको थोड़ा हम लोग हटाते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। हुँ।
एपिलेप्टिक सर्जरी भी इसमें हम लोग काम कर रहे हैं और होती है निश्चित तौर पे अच्छे अच्छे सेंटरों में एपिलेप्टिक सर्जरियाँ होती हैं।
जी, जी, जी। जी, जी। तो आप तो सर अ, रिम्स में कार्यरत हैं, तो हम कुछ व्यवस्थाएँ जानना चाहेंगे रिम्स में कि अ, अगर इस तरह के पेशेंट हैं, मिर्गी के पेशेंट हैं, तो वो कहाँ जा सकते हैं, कैसे क्या करना होगा, कैसे यहाँ इलाज होगा, क्या व्यवस्थाएँ हैं वहाँ पर, लोग बिल्कुल निश्चित होकर वहाँ जा सकते हैं?
जी। हम्म, हम्म। हाँ बिल्कुल, अभी आमतौर पे हमारे यहाँ न्यूरोलॉजी विभाग है या न्यूरोसर्जरी विभाग है। कोई भी पेशेंट अगर ऐसा होता है तो आप बिल्कुल वहाँ एक पर्चा कटा कर आप जा सकते हैं और ओपीडी बेसिस पे आप दिखाएं। और डॉक्टर जनरली दो तीन जांच, एक ब्लड का जांच, एक एमआरआई, ब्रेन की एमआरआई और एक ईईजी प्रिस्क्राइब करते हैं।
हुँ, हुँ।
उन कराने से आपकी बीमारी पकड़ में आ जाएगी, फिर दो दवाइयाँ चलेगी, ठीक है, उन्हें आप फॉलो करते रहें।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल, तो इसमें इसमें अ, कोई हाँ।
नहीं, इसमें घबराने वाले बिल्कुल कोई बात नहीं है। ऐसा हम लोग हज़ारों मरीज़ को ठीक करके भेजते हैं और बिल्कुल ठीक होता है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी यही बात है कि चूँकि आमतौर पे जैसे बुखार किसी मरीज़ को आता है तो बुखार आने पे आपको जान का खतरा उस समय नहीं बना रहता है, लेकिन एपिलेप्सी एक ऐसा दौरा, एक ऐसा ऐसी स्थिति है जिसमें अगर दौरा आता है तो मरीज़ की जान जा सकती है।
हुँ।
बहुत बार हम लोगों ने देखा है कि जो बच्चा है वो चौथी चौथे माले पे है और उस समय उसे दौरा आ गया और बच्चा नीचे गिर जाता है।
हुँ।
तो इसलिए ये ऐसी बीमारी है जिसमें जो बीमार रहता है उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उनके अगल बालो बगल वाले लोगों का या उनके गार्जियन का या उनके परिजनों का, कि उनको एजुकेट होना इस मामले में ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ताकि उस बीमारी को समझे।
हुँ, हुँ, हुँ।
क्योंकि जिस समय वो मिर्गी का दौरा आएगा उस समय वो बेचारा तो कहीं पड़ा रहेगा या उसे हो सकता है उस समय होश न हो, ठीक है, उस समय परिजनों का जो योगदान है सबसे ज़्यादा होता है और उनकी जानकारी ही उनकी जान बचाती है।
हुँ। हुँ। बिल्कुल, ऐसे तो हम हमेशा कहते हैं अ, स्वास्थ्य संबंधी जब भी हम किसी समस्या का ज़िक्र करते हैं तो हमेशा यही बात कहते हैं कि जानकारी ही और जागरूकता ही अगर रहेगी तो हम किसी भी बीमारी से अ, लड़ करके उससे बिल्कुल मुक्त हो सकते हैं।
हाँ। जागरूकता ही है।
तो ये ये जो जागरूकता है लोगों के अंदर, ये जानकारियाँ हैं, वो सभी को होना चाहिए ताकि हम किसी भी मिर्गी पेशेंट क को हम अ, समझ सकें और उसके अनुस अनुसार जो है हम उसको अ, ले जाकर उसका ट्रीटमेंट करा सकें।
जी।
और ये अंततः बिल्कुल ठीक होने वाली समस्या है। अभी सर अ, बहुत ज़्यादा अ, तापमान में जो है वो अ, मतलब अ अ, बढ़िया बढ़ा हुआ है तापमान, तो क्या अ, इस तरह की गर्मी के मौसम में इ इ इस तरह के दौरे जो हैं वो ज़्यादा आते हैं? क्योंकि बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं चक्कर आना, उ उल्टी होना, ये इस तरह के हुँ, हाँ।
हम्म। नहीं देखिए, हम लोगों को बात समझना पड़ेगा कि चक्कर आना और दौरा, ये हाँ हेडेक, ये ये बिल्कुल अलग अलग चीज़ है।
या हेडेक। जी। हुँ।
तो दौरे को हम लोग अलग डिफाइन करते हैं। जो दौरे को अगर पहचानने को आप देखें तो उसका पहचानने का, जैसे कोई मरीज है या कोई व्यक्ति अचानक से गिर गया, बेहोश हो गया, तो हो सकता है कि वो दौरा हो और ये भी हो सकता है कि वो दौरा ना हो।
हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ। हाँ। हाँ।
तो आम लोगों को पहचानने के लिए जो जनरल हम लोग यूज करते हैं आम भाषा में कि अगर किसी व्यक्ति के मुंह से झाग आने लगता है और वो टंग बाइट कर देता है अपने दांत से, हाँ दांत से कर लेता है, शरीर में थोड़ी ऐंठन आ जाती है, आंख बड़ी बड़ी हो जाती है, तो इसे जनरली हम लोग दौरा मानते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा, ये प्रारंभिक लक्षण है उसका। हुँ।
लेकिन कोई व्यक्ति अगर अचानक से मौसम की वजह से, जैसे अभी आपने बताया कि गर्मी की वजह से, ठीक है, तो गर्मी की वजह से जनरली क्या होता है कि व्यक्ति का चूँकि तापमान तापमान जो है वो काफ़ी हाई है और इस वजह से हमारे और उस बढ़ते हुए तापमान से डिहाइड्रेशन हमें होता है, बॉडी में जो पानी की मात्रा है वो थोड़ी कम हो जाती है और तो ब्लड थोड़ा हमारा कम होता है, थोड़ा गाढ़ा हो जाता है और ब्रेन को प्रॉपर जो है ब्लड नहीं मिल पाता है, उसी वजह से हम जो है बेहोश हो जाते हैं।
हुँ। हुँ। जी, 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 बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी। बेहोशी हो जाती है।
देखते हैं गर्मी में बच्चे काफ़ी स्कूल के लाइन में खड़े रहते हैं और खड़े रहने की वजह से जो है उन्हें अचानक हाँ बेहोश हो जाते हैं।
हाँ, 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 हाँ। बिल्कुल, लंबी लाइन में खड़े होकर कई बार लोग बेहोश हो जाते हैं।
तो उनका वही है कि वो डिहाइड्रेशन हुआ, कहीं ना कहीं पानी की कमी हुई और पूरे अच्छे तरीके से ब्रेन तक जो है ब्लड नहीं पहुंचा और वो थोड़े फेंट होकर गिर जाते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
वैसी अवस्था में हमें करना है कि मरीज़ को लिटाना है, सेफ जगह पे आप लिटा दें, करवट करके लिटा दें और पैरों के नीचे थोड़ा दो तकिया या तीन तकिया पैरों को उठा दें ताकि पैरों के अंदर का जो ब्लड फ्लो है थोड़ा ब्रेन तक पहुंचे।
हुँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। मतलब इसमें यहाँ भी एक डिफ़रेंस है कि अ, अगर नॉर्मल जो हम बेहोश हुए हैं तापमान की वजह से तो पैर की तरफ ऊँचाई रखनी है और मिर्गी के दौरे अगर आते हैं तो सर की तरफ थोड़ा-सा अ, ये देना है।
हाँ। जी जी। हाँ हाँ। हाँ तो हाँ तो हाँ तो उसमें क्या होगा कि जैसे आप पैर किसी ऊंचे जगह पे रखेंगे या दो तीन तकिया उसके नीचे लगाएंगे तो ब्लड फ्लो पैरों की तरफ से सर की तरफ ज़्यादा होता है, तो वो थोड़े हो जाते हैं और पेशेंट जल्दी जाग जाता है।
जी। हाँ, हाँ, हाँ।
और साथ ही साथ आप नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें ताकि फिर वो पानी वगैरह जो हम लोग सलाइंस वगैरह चढ़ाते हैं वो चढ़ाएंगे तो उनसे व्यक्ति थोड़ा ठीक होगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। ठीक हो जाते हैं। जी, ब थोड़ा समय अब हमें इजाज़त नहीं दे रहा आपसे और सवाल करें सर।
हाँ जी।
चलते-चलते अ, म मिर्गी के अगर जो पेशेंट हैं उनके लिए कुछ आप हिदायत देना चाहें अ, खान-पान लेकर या एक्सरसाइज़ या जो भी आप संदेश देना चाहते हैं 2 लाइन में सर?
हाँ जी। तो जो दौरे के मरीज़ हैं या उनके परिजनों के लिए जो मेरा सबसे महत्वपूर्ण संदेश यही होगा कि देखिए जो बीमारियाँ हो गई उनमें हमें कुछ नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले आपको समझना होगा कि जैसे आम बीमारी है वैसे ही मिर्गी एक हमारी बीमारी है। जैसे लोग स्टोन के साथ, किडनी स्टोन के साथ या अदर बीमारियों के साथ या डिस्क के साथ लोग जी रहे हैं, आप मिर्गी के साथ भी बिल्कुल नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं।
हाँ।
तो इसे घबराना नहीं है। हाँ, आपके परिजनों को या आपको इसके बारे में समझने की आवश्यकता है। आप जितना अच्छा इसे समझेंगे उतना ही अच्छ-, उतना ही अच्छा आप इलाज कर पाएंगे और उतना ही अच्छे लाइफ स्टाइल के साथ आप जी सकते हैं। तो चूँकि जो बीमारियां हो गई हैं उन्हें आप चेंज नहीं कर सकते हैं, जो दवाइयाँ हैं वो डॉक्टर्स देंगे, तो आपके पार्ट में क्या है, आपका जो रोल है यहीं पे आता है कि आप बीमारी को समझें कि किन-किन कारणों से बीमारियां मुझे हो रही हैं, वो ना करें। साथ ही साथ अगर ऐसा होता है तो हम क्या कर सकते हैं, जो तो जैसा मैंने बताया कि मरीज़ को लिटा दें, अ, सर के नीचे तकिया लगा दें, कुछ ना खिलाएं और जो हमारी भ्रांतियां हैं कि चम्मच उगाना और चम्मच वगैरह मुंह में देना, ऐसा ना करें। तो ये सब करके आप बिल्कुल, अ, जो है सुरक्षित रह सकते हैं।
बिल्कुल, बहुत ही अच्छा संदेश सर आपने दिया है। हमें उम्मीद है कि जो जिन्हें भी इस तरह की समस्या है वो अ, इस इस इन जानकारियों के बाद बहुत ही अ, उम्मीद उनके अंदर आई होगी कि इसका हम पू- पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं अगर सही तरीके से हम अ, डॉक्टर की जो बातें हैं उसका हम अ, मान रखें।
जी।
तो सर आप हमारे स्टूडियो में आए और बहुत अच्छी जानकारियाँ दी हैं, अपना कीमती वक्त हमें दिया है, आपका हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। नमस्कार।
नमस्कार।